नमस्कार दोस्तों अब आपको लेकर चलते हैं दिल्ली से मनाली के सफर पर बुक की टिकेट की है मैंने मेक माई ट्रिप से कश्मीरी गेट से बस मिली है रामदलाल कंपनी की यह जिन भी कंपनी के नाम यह लिखे हैं सभी की अच्छी टिकेट है अच्छी बसे है आप इनको ले सकते हैं दो टिकेट की कॉस्ट पढ़िया पंदरा सो रुपे की लगबग दिल्ली से मनाली का जो डिस्टेंस से 500 किलोमेटर पड़ता है और अब आपको यह दिखाते हैं कि अंदर से बस किस तरह की है टोटल ट्रैवल का जो टाइम है वह बारा घंटे का रहेगा आप नौ बजे बैठेंगे तो नौ बजे उतरेंगे यह नौ बजे की ही बस है बहुत अच्छी क्वालिटी प्रीमियम रहती है इसकी सेमी स्लीपर बस को कहते हैं फूट रेस भी बहुत बड़ी है पीछे बैक साइड में शिफ्ट हो जाती है बहुत कमवर्टेबल डेता है ट् कुल नैचुरल बीच में से पहाड को काट कर यह टनल बनाई गई है कुल मिलाके ऐसी साथ टनल पड़ती है टोटल रास्ते में कुछ इस तरह की हैं रॉफ फॉर्म में और कुछ हैं जो बिल्कुली वैल फरनिश्ड है आगे और भी टनल से ऐसी आएंगी इनके बीच में से बहुत सारे लोग वहां सिर्फ टनल को ही देखने जाते हैं तो यह वाली जो टनल ऐसी कुल मिलाके साथ पड़ेंगी तो आप टनल का आनंद लीजिए देखिए यह लगबग हम पहुंचने वाले हैं मनाली और यह वहां पहाड़ों में ऐसी टनल बना रखी है यह पूरी की बिलस की वी संप्रक जाते है जो बहुत मिलच में वी खतिया और दूसरी टनल सार्ट होगी तो बीच में जो वह सब लगा वह एंससे सहां 違shean में ना वसा टिरशीं में खतम हो रही है आघंड के बादध चंडा करीम के वहां पूँच चुका है तो वहां पर थंडा मौसम होई जाता है घ्रल जल जाती है आप झाल का टोड़ा आनन्द लिए कर देखिए एक टनल है यह टनल यहां पर खतम हो जाती है और इसके बाद पर किस तरीके से रास्ता मिलता है वह भी देखिए आप यह देखिए एक दमसाम ने केतना बढ़िया नजार अब मनाली देखने बड़ी सुंदा लगती है इसको पेंडो डैम कहा जाता है पेंडो बांध है यह उपर से देखने में बहुत ही शांदार लगता है इसके आजू बाजू पूरा घूमते हुए बस निकलती है तो आप टाइम से उठ जाएगा जादा सोहिएगा नहीं अगर इन सब नजारों का आपको रास्ते में आनंद लेना है तो देखिए कितने शांदार एक दम फोर लाइन रोड से यहां पर मैने हुए मनाली में एक दम बड़िया पक्के ऐसा लगी नहीं रहा कि हम कोई लगबग 5000 की हाइट पर बस चला रहे है ऐसा लग रहा है कि वीपुल मेनाली के अंदर आपको हमेशां देखने को मिलती है वही पूरी एक लंबी नदी है जो भूसी जग्यों से लेकर गुजरती है तर चक्ते पत्सक्राइस की पींट भूमिए चांं में इस वहाद है। जो पूरा का पूरा अभी तक नहीं बन पाया है तो यहां पर बस जो अक्सर धीरे हो जाती है लेकिन साथ में जो यह नदी बैह रही है देखने में कितने ही सुन्दर लग रही है एक दम जब बिल्कुल रियल में इसको देखते हैं तो ऐसा लगता है कि हाँ यह बैल गाड़ होटल है होटल गेजलिंग इन गोल्डन अपल यह हमने बुक किया था दो नाइट और तीन दिन के लिए जिसकंदा ब्रेकपस्ट और डिनर दोने इंकलूड थे चार हजार छेसो रुपे टोटल पड़ा था और यहीं से जो इनका बस टेंड है यह जरूर ध्यान की जगह के बालकनी वाला आप रूम लें ताकि बालकनी से आप पानल ले सकें टैक्सी हमने यहां पर उतरते ही कर ली थी सभी घेर लेंगे आपको टैक्सी के लिए तो ती अब ही आप कहेंगे वहां ले जाएगा और शाम को आपके होटल पर छोड़ देगा नजारा देखिया कितना सुंदर बालकनी से नजारा है मतलब सुबह सुबह की जो एक ओस होती है कितना अधभुत आनंद यह जितने भी पेड़ा यह सारे सारे एपल के पेड़ा है तो य कि इतना मज़ा आता था अब यह हमारा शुरू हो गया है हमारी पहले साइट सा allowing साइट सींग है यह है आपका हेडंब से पहली जेग है जो हमारे गाइड ने अमको दिखाई यह भी बड़ा एक अधभुत मंदिर लगा ये आपको दिखाते हैं अभी ये सारे सारे देवदार के पेड़े नाली भरा पड़ा है इन देवदार के पेड़ों से ये है हमारा पहला दिन जो शुरू होता है हिडंबा टेंपल से इडंबा आपको पता ही होगा भीम की पतनी थी और इनका जो बेटा था घटोत कच उसका भी मंदिर यहीं पर पास में है बिल्कुल पुराने जमाने का 5000 साल पुराना पुराने टाइप का बिल्कुल बनावा मंदिर है सिर्फ लकडियों को एक दूसरे पर फिट करके बनाया गया है यह मंदिर के लाइन लग रही है बहुत चोटा सा मंदिर है पुराने टाइप का अंदर की फोटो लेना पॉसिबल नहीं है लेकिन जब अंदर गुसेंगे ना तभी आपको आइडिया लग जागा कितना पुरान मंदिर है यह सब पुराने जानवरों के सी हैं हजारों साल पुराने जानवरों के इसकल लगे हुए इनको जब ऐसे इतना पास से देखते हैं तो उसी में बड़ा आनंद रगता है इक ता मसमराइजिंग होता है फिर उसके बाद हम गए क्लभ हाउस में हमने जाकर यह जानवरों के सामने वन विहार वियार में पुछ बच्चों के लिए जूले लगे हुए और बोटिंग की है तो बोटिंग हमने की थी बोटिंग में आनंद आया अच्छा-कासा दस एंग मिनट के लिए वहां पर आपको बोट मिल जाती है मात पचास रुपे के अंदर एक दूसरा दिन हम लोग गए अंजनी महादेव टेंपल जोगी मनाली से 25 किलोमेटर दूर पड़ता है यह अभी इसके बारे में जाता लोगों को पता नहीं है तो आप क्या करिएगा आप पहले यहां जाईएगा दूसरे दिन सोलंग वैली आप बाद में जाईएगा सब लो शनी कोई कुत्र की प्राप्ति पराप्ति यहां पर यह मंदिर बना हुआ है बड़ा सुंदर मंदिर है यह देखने में और उसकी खासियत आरो आप इस पर एक जर्मर्ण देख सकते हैं तो वैसे तो यहां पर पूरा पक्का शिवलिंग बना हुआ है जैसे बनता है पत्तर का लेकि इस टेम के हैं सार का सारा वो बर्फ से डखा हुआ है अभी मैं आपको दिखाऊंगा यह है वो शिवलिंग की जिगे सामने और उपर अगर आप देखेंगे तो बड़ी अच्छी जगह है लेकिन फिलाल तो सब बर्फ से डखा है सब लोग अपना सिर्फ बर्फ का आनन्द ले रहे हैं फिर उसके बाद थोड़ा नास्ता पानी करते हुए यह जिप लाइन हमने देखी जिसका प्राइस पांसोर पे था अगर आप ट्यूब जो करेंगे उसके भी 500 रुपे हैं तो जो आपके करने की इच्छा हो वह आप कर सकते हैं यह भाई साब जी देखे कैसे घुसी गए बर्फ के अंदर यह बर्फ काफी सॉफ्ट है और गिरने का भी चांस रहता है मैं भी एक दो बार गिरा फिर उसके बाद हम लोग गई सौलां इस नहीं थी जितनी गेम यह पर हैं यह जो आप देख रहे होंगे वोपर पैरागलाइड इंग हो रही है यह यहां का सबसे बड़ी आमीन अट्रक्शन है पैराग्लाइडिंग दो होती है एक लो हाइट और एक हाई हाइट की हजार रुपर और साड़े तीन हजार रुप बाकि यहां पर यह मैने तो लो हाइट वाली पीरग्लाइडिंग वाली टो ले जाते हैं और आपको यह है फूल हाइट वाली पैरग्लाइडिंग साड़े तीन हजार रुपे की और अगर आपको मेडियम वाली पैराग्लाइडिंग करनी है जो कि मैंने की थी तो इसके लिए आपको उपर पैदल चड़ के जाना पड़ता है और उपर जाकर वह इतना स्टीप हो जाता है कि थोड़ी सी हालत खराब होती है जिया जो फुल है फाली पैराग्लाइडिंग है फुल है वाली पैराग्लाइड आपको ले लेगी आप ऑफ सात नीचे उतरने में लेकिन जो मिडवे वाली है वो सिर्फ तैर्म अकने नीचे ले आती है अमारी ओटल के बाहर यह एक पपी फैमिली थी इनको हम रोज खाना ग बनाए हुआ है बिल्कुल वैशनो देवी की तरह गुफा इसके अंदर बनाई हुई है और उसी तरह से आशंकर महादेव का भी इसके अंदर टैंपल है वह काफी में अट्रेक्शन है लेकिन हमापर वीडियो शूट करना पॉसिबल नहीं है तो जो जो भी पॉसिबल है विम पॉसिण के सारे में जितने भी हमारे देवी देवता हैं उन सब के एक एक फलोर के उपर मंदिर मने हुए है अच्छा है आपको यह यही नदी जो मनाली से बैते हुई है और इस धार अब यह राफ्टिंग है तो मतलब अभी हम यह वापस जा Совाह एसे वह तो है यहां इस Pa हो आगर भी ऐसा लगा कि prophetic के लेकर बैठ ही झाओ और मैं बैठ भी यह मंदिर अभी अंडर स्ट्रक्चर है लेकिन काफी हद्बूत है यहां पर बुक्स का स्टॉल भी है यहां पर शॉपिंग के लिए भी एक स्टॉल बना रखा है पूरा रूम इसी के अंदर ही काफी अच्छा है आप अच्छा-कासा समय यहां पर विजित कर सकते हैं यहां हर वक्त लंगर भी चलता रहता है आप चाहें तो बैठके परसाद भी ग्रेंड कर सकते हैं नव ग्रह मंदिर भी है यहां पर सभी देवियों के मंदिर भी है फिर हम वापस आगे रिवर आफ्टिंग के लिए रिवर आटिंग का रेट रहेगा तीन हजार रुपे एक आगे नगर और यहां का में अट्रक्शन है नगर कैसल यह एक उस टाइम का किला है इसकी खासियत ही है कि सिर्फ पत्थर और लकडियों को बीच में फिट करकर के बनाया गया है और इसके अंदर किसी भी तरह का कोई चूना या मसाला इसके अंदर इस्तिमाल नहीं हुआ है और यहां पर 7-8 फिल्मों की शूटिंग भी हो चुकी है जैसे जवी मैट का जो गाना है जो में गाना है उस मूवी का वहां बैटे बिठाए बाला गाना वह उसकी शूटिंग यहां पर हुई है आप देख सकते हैं उसको रितिक रौशन की एक मूवी है उसकी शूटिंग भी यहां पर हुई है हीरो की शूटिंग यहां पर हुई है बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग यहां पर हो चुकी है बाहर बोर्ड लगा है बोर्ड अभी आपको दिखाएंगे बोर्ड पर लिखा है किस किस फिल्म की शूटिंग यहां पर हुई है यह चोटा सा मंदिर ह जो यहां पर बाबा रहे होंगे उनका मंदिर है वो अभी जब इसकी हम बाहर में बालकनी में आएंगे वो है में अट्रेक्शन यहां का आप काफी समय यहां पर लगाएंगे कि यहां आराम से बैठें और आराम से बैठ कर यहां के नजारों का आनंद लें देखिए बहुत जादा हाइट पर रही है बहुत ही जादा हाइट पर बिल्कुल कोने पर मनाया गया है कितना अद्भूत लगता है यह वो अरिया है जहां पर उस गाने के शोटिंग होई थी काफी कुछ यहां पर टैंट लगा के देखिए नीचे का सारा इलाका नदियां पहाड वगरा लेकिन बादल भी सामने से एक दम से सडल ली आगे थे और ऐजा लग रहा था कि जैसे अभी बारिश ही हो जाई है देखिए कितना अच्छा बनाया हुआ है यहां कुरसियां भी रखे हैं आप अराम से बैठ सकते हैं यह सारा सारा एरिया है लोग यहां पर रुकते हैं फो इस ते मौसम बहुत बढ़िया लग रहा था मार्च दोवजार चौबिस की यह वेडियो है क्योंकि समय बताना बहुत जरूरी रहता कि वेडियो यह कब की है कि भाल करनी से आकर यह आपको कितना सुन दर नजगा तीछे पहाड इतने हैं कि अभी वह सूरत की रौशनी से इस थोड़ा बहुत आइडिया तो लग रहा है लेकिन जब वहां पर एक्चुल में होकर देखते हैं तो बड़ा आदबुत आनम लगता है इसा लगता है जैसे किसी राजा का महल है और महल है भी यह एक छोटा सा म्यूजियम इनोंने नीचे बना रखा है आप जब कही जाएं तो इसको ठीक से एक्स्प्लोर करना चाहिए यह सब बहुत पराने बने हुए हैं यह देखिए पराने पराने शिल्पकार कितने पराने पराने शिल्प है यह अब तो बिचारे कुछ की तोहलत भी बहुत खराब हुए है यह सब हजारों साल पुराने और आप देख सकते हैं कहीं चूना नहीं लगा पत्थरों के बीच में पत्थरों को एक के ओपर सेट किया हुआ है और लकडी फिटकी हुई है और इसके अला सुन्दर यह साथ में छोटा सा बहुत बनाने टाइप का मंदिर भी बना हुआ था देखिए इसको आप फ्रीज करके देख लीजिए फिल्मों के नाम लिखिया है हीरो रोजा बरसात अब फिर यह जिंग बस हमने वापस अपनी वापसी के लिए बुग बस की थी अंद्रा बाई बाई मराली